नमस्कार दोस्तों, हम अपनी इस वीडियो में आपको श्री कृष्ण की जन्मभूमि के बारे में बताने जा रहे हैं। इस धरती पर जन्म लेकर श्री कृष्ण की जन्मभूमि नहीं देखी तो क्या देखा। मथुरा यमुना नदी के तट पर बसा एक सुंदर सा शहर है। श्री कृष्ण का जन्म मथुरा के कारागार में हुआ था। हम आपको अपनी इस वीडियो में मथुरा और वृंदावन जैसे पावन स्थान के मंदिरों के बारे में बताने जा रहे हैं। इन मंदिरों को देखने के लिए भारत ही नहीं विदेशों से भी कई लोग आते हैं। इन मंदिरों को बताने से पहले हम चाहेंगे कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी अगली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। वृंदावन एक बहुत ही पावन स्थान है। यहाँ आने के बाद आपका मन यहाँ से जाने का नहीं करेगा। चलिए आइए हमारे साथ जानिए इन मंदिरों के बारे में। तो चलिए कहिए राधे राधे। अब हम आपको बताते हैं सबसे पहले बरसाने में राधा जी के मंदिर के बारे में। यह तो आप सभी जानते हैं कि श्री कृष्ण का नाम राधा जी के नाम के बिना अधूरा है। श्री कृष्ण जी के नाम से पहले राधा जी का नाम आता है, जैसे राधे कृष्णा। बरसाने गांव के बीचों बीच एक पहाड़ी है जिसके ऊपर राधा रानी का मंदिर है। इस मंदिर को बरसाने की लाडली जी के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह मंदिर लाल और पीले पत्थर से बना है। यह मंदिर बहुत ही सुंदर और मनमोहक है। बरसाने में राधा अष्टमी का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। उस दिन इस मंदिर को दुल्हन की तरह सजाया जाता है। इस दिन राधा जी को लड्डुओं का भोग लगाया जाता है। मोर को राधा कृष्ण का स्वरूप माना जाता है। राधा अष्टमी के अवसर पर राधा रानी के मंदिर के सामने मेला भी लगता है। राधा रानी के मंदिर के बाद अब हम आपको ले चलते हैं कोकिलावन। राधा रानी मंदिर से कोकिलावन की दूरी 23 मिनट यानी लगभग 13 किलोमीटर की है। यहाँ आप बस या टैक्सी या अपनी कार से जा सकते हैं। जानिए कोकिलावन के बारे में। कोकिलावन कोकिलावन शनिदेव का बहुत प्राचीन मंदिर है। यह मंदिर उत्तर प्रदेश के मथुरा में कोसी कला नामक स्थान के समीप एक हिंदू परिसर है। यहाँ के मुख्य देवता शनिदेव हैं। कहा जाता है कि यहाँ श्री कृष्ण के दर्शन हेतु शनिदेव ने बहुत कठोर तपस्या की थी और इससे प्रसन्न होकर श्री कृष्ण ने उन्हें कोयल के रूप में दर्शन दिए थे। यहाँ पर दो प्राचीन सरोवर और गौशाला भी हैं। जो लोग यहाँ आकर शनि महाराज के दर्शन करते हैं उन्हें शनि दशा नहीं सताती। यहाँ पर श्रद्धालु शनिवार को 3 किलोमीटर की परिक्रमा करते हैं। श्री कृष्ण के कोयल रूप में दर्शन देने के कारण ही इस वन को कोकिला वन के नाम से जाना जाता है। कोकिला वन के बाद आता है ठाकुर जी का मंदिर। वृंदावन में कोकिला वन से इस वन की दूरी 56 मिनट की है।
जानिए ठाकुर जी के मंदिर के बारे में। ठाकुर जी के मंदिर को Banke Bihari के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह भारत के प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। Banke Bihari कृष्ण का ही एक रूप है जो इसमें प्रदर्शित किया गया है। यह मंदिर वृंदावन धाम के एक सुंदर से इलाके में स्थित है। इस मंदिर में केवल श्रावण तीज के दिन ही ठाकुर जी झूले पर बैठते हैं। जन्माष्टमी के दिन ही केवल उनकी मंगला आरती होती है, जिसके दर्शन बहुत ही सौभाग्य से होते हैं। जून के महीने में ठाकुर जी का दरबार फूलों से सजाया जाता है, जिसकी खुशबू आपको अपनी तरफ आकर्षित करती है। Banke Bihari के मंदिर के बाद आइए अब हम आपको ले चलते हैं निधिवन। ठाकुर जी के मंदिर से निधिवन की दूरी 16 मिनट की है। यहाँ पर जाने के लिए आपको बड़ी ही आसानी से कोई भी रिक्शा मिल सकती है। जानिए निधिवन के बारे में। निधिवन निधिवन एक ऋषियों ने यहाँ से रासलीला की आवाजें भी आती हुई सुनी है। कहा जाता है कि अगर कोई साधारण मनुष्य इस रासलीला को देख ले तो वह अंधा हो जाता है या फिर पागल हो जाता है। यहाँ पर हर रात रासलीला होती है। निधिवन के बाद आइए हम अब आपको बताते हैं गिरिराज मंदिर के बारे में। यह मंदिर निधिवन से 24 मिनट की दूरी पर है। जानिए गिरिराज मंदिर के बारे में। Girirajji का मंदिर। गिरिराज मंदिर को ही गोवर्धन गिरिराज या गोवर्धन पर्वत कहा जाता है। यह भगवान श्री कृष्ण की लीला स्थली है। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ने द्वापर युग में ब्रजवासियों को इंद्र के प्रकोप से बचाने के लिए गोवर्धन पर्वत अपनी छोटी सी उंगली पर उठाया था। सदियों से यहाँ दूर दूर से भक्तजन अपनी इच्छा पूर्ति के लिए गिरिराज की परिक्रमा करने के लिए आते हैं। यह लगभग 14 किलोमीटर की है। मार्ग में पड़ने वाले प्रमुख स्थान आन्योर, राधाकुंड, कुसुम सरोवर, मानसी गंगा और गोविंद कुंड इत्यादि हैं। यहाँ पर कई धर्मशालाएं एवं होटल भी हैं। यहाँ पर आप रुक भी सकते हैं। गोवर्धन पर्वत की परिक्रमा करने से आपकी हर इच्छा पूरी होती है। गोवर्धन पर्वत के बाद अब हम आपको बताते हैं राधा कुंड के बारे में। जानिए राधा कुंड के बारे में। राधा कुंड राधा कुंड के विषय में मान्यता यह है कि यदि किसी दंपत्ति को संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है तो वह अहोई अष्टमी की मध्य रात्रि को यहाँ स्नान करें तो उसे संतान प्राप्ति अवश्य होगी। श्री कृष्ण के कृष्ण कुंड बनाने के बाद ही राधा जी ने अपने कंगन से एक छोटा सा कुंड खोदा था, जिसे राधा कुंड के नाम से जाना जाता है। जब भगवान ने इस कुंड को देखा तो वह इसी में स्नान करने लगे और इस कुंड को प्रसिद्ध होने का वरदान दे दिया। राधा कुंड के बाद अब हम आपको ले चलते हैं प्रियाकांत जी टेम्पल की तरफ। राधा कुंड से इस टेम्पल की दूरी 30 मिनट की है।
प्रियाकांत जी का टेम्पल। यह मंदिर श्री कृष्ण जी को समर्पित है तथा इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की सुंदर मनमोहन मूर्तियां हैं। इस मंदिर की लगभग ऊंचाई 121 फीट की है। यह मंदिर कमल के रूप में बनाया गया है। मंदिर के दोनों तरफ पानी के कुंड बने हुए हैं, जिसमें फव्वारे भी लगाए गए हैं। मंदिरों के चारों कोनों पर गणेश, हनुमान व भगवान शिव के छोटे छोटे मंदिर भी बनाए गए हैं। प्रियाकांत जी के टेम्पल के बाद अब हम आपको ले चलते हैं प्रेम मंदिर की तरफ। इस मंदिर से प्रेम मंदिर की दूरी सिर्फ आठ मिनट की है। जानिए प्रेम मंदिर के बारे में। प्रेम मंदिर, वृंदावन आए और प्रेम मंदिर नहीं देखा तो कुछ भी नहीं देखा। यह मंदिर कृष्ण और राधा जी की लीलाओं को प्रदर्शित करता है। प्रेम मंदिर सुबह साढ़े पाँच बजे खुलता है और बंद साढ़े आठ बजे होता है। इस मंदिर को देखने में लगभग दो घंटे लग जाते हैं। इस मंदिर का निर्माण संगमरमर के पत्थर से किया गया है, जो दर्शकों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। यहाँ की दीवारों पर हर तरफ श्री कृष्ण और राधा जी की लीलाएं अंकित हैं। शाम के समय इस मंदिर में जलने वाली लाइटें आपको अपनी को मंत्रमुग्ध कर देंगी और आपकी नजरें इस मंदिर से नहीं हटेंगी। प्रेम मंदिर के बाद हम आपको ले चलते हैं इस्कॉन टेम्पल। इस्कॉन टेम्पल की दूरी प्रेम मंदिर से मात्र दो मिनट की है। जानिए इस्कॉन टेम्पल के बारे में। महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने धर्म की रक्षा करने के लिए और अधर्मियों का नाश करने के लिए अर्जुन का सारथी बनकर उनके मार्गदर्शन किया था, इसलिए इस मंदिर को इस्कॉन मंदिर भी कहा जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने जब ये अवतार लिया था और अनेक लीलाएं की थी। प्रसिद्ध इस्कॉन मंदिर को हरे कृष्णा हरे रामा के मंदिर से के नाम से भी जाना जाता है। यह मंदिर अंदर और बाहर दोनों तरफ से पत्थरों से बनाया गया है। इस मंदिर में हर समय राधा कृष्ण के भजन गाए जाते हैं, जो आपको झूमने के लिए मजबूर कर देंगे। इस्कॉन टेम्पल के बाद अब हम आपको ले चलते हैं राधा वल्लभ मंदिर की तरफ। इस्कॉन टेम्पल से राधा वल्लभ मंदिर की दूरी मात्र आठ मिनट की है। जानिए राधा वल्लभ मंदिर के बारे में। राधा वल्लभ का मंदिर अपने आप में एक अलौकिक मंदिर है। इस मंदिर में राधा कृष्ण को एक ही स्वरूप में देखा जा सकता है। इस मंदिर को लेकर एक कहावत सबसे ज्यादा प्रचलित है कि राधा वल्लभ दर्शन दुर्लभ। मान्यता यह है कि जिस श्रद्धालु में सच्ची श्रद्धा होती है उसी को राधा वल्लभ के दर्शन होते हैं। यहाँ पर हर किसी को राधा वल्लभ के दर्शन नहीं होते। कहा जाता है कि यदि आप कैलाश पर्वत की यात्रा नहीं कर सकते तो भगवान राधा वल्लभ के दर्शन कर कैलाश यात्रा का फल प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आधे हिस्से में राधा जी और आधे में कृष्ण जी दिखाई देते हैं। राधा वल्लभ के दर्शन करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अंत में मैं आप सबसे यही कहना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी अगली वीडियो में आपको अलग-अलग प्लेसेस पर कैसे और कितने समय पर पहुंचा जाए आसानी से पता चल जाए।
चलिए आइए हमारे साथ जानिए इन मंदिरों के बारे में। तो चलिए कहिए राधे राधे। अब हम आपको बताते हैं सबसे पहले बरसाने में राधा जी के मंदिर के बारे में।